इसके बाद आपको एक नोटिफिकेशन आएगा और इसके बाद आपको एक नोटिफिकेशन आएगा और उस पे येस क्लिक करने पर आपका वो फाइल permanently delete हो जाएगा सो किसी भी unwanted चीज को दो बार delete करने से बचने के लिए ये shortcut की ज़रूर इस्तमाल करें गैस अगर आपने computer में कोई भी screen का आपको screenshot लेना है तो simply press करें windows प्लस print screen बटन और इससे आपका कोई भी screen screenshot हो जाएगा और उस screenshot को access करने के लिए this pc में click करें pictures folder में जाएगे और उधर आपका screenshot folder मिल जाएगा और वहाँ पर अपने सारे screenshot को आप access कर पाओगे सो वेज़ ये था full screen